Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। और मैं इस समय जो हूँ किचन में हूँ और बना रही हूँ खाना। आज दिन जो है वो वेडनेसडे है और डेट नाइन नाइन होगी डेट शायद मेरे ख्याल से, मतलब हाँ नाइन ही होगी। और मैं बना रही हूँ लंच और वही दाल और रोटी वही बना रही हूँ, सिंपल सा खाना। और आप लोग अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपको फटाफट मिल सके। और मैं बहुत जल्दी हाउस टूर का भी वीडियो लेके आऊँगी, बहुत ज़्यादा लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसकी, तो मैं ज़रूर लेके आऊँगी आप लोग की रिक्वेस्ट सर आँखों पे। तो चलिए ब्लॉग की स्टार्टिंग कर दिए, ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे मैं रोटियाँ जो है वो बेल रही हूँ, बेल बेल के सेक लेती हूँ। दाल तो मेरी वैसे बन चुकी है, बस रोटियाँ बेल बेल के सेकनी है। और गर्मी, हाय हाय रे ये गर्मी मार डालेगी ये गर्मी। वो गाना है ना ऐसे कोई हाय हाय रे करके कोई गाना, मुझे वो याद आ जाता है जब गर्मी इतनी ज़्यादा लगती है तो। और सबसे ज़्यादा गर्मी ये किचन में ही खाना बनाने की होती है, तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी फ़ील हो रही है मुझे। लेकिन क्या करें, खाना तो बनाना ही है गाइस। तो यहाँ पे खाना की तैयारी मैं कर रही हूँ। ये चले गए हैं अपना काम पे और मुझे अभी कपड़े वगैरह थोड़े धोने उने हैं, बट धो लूँगी बाद में। मैं अपना काम आराम से करती रहती हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ गाइज़, आप लोग को बहुत ज़्यादा एक क्वेश्चन आ रहा था कि मेरे ससुराल वाले क्यों नहीं दिखते हैं, तो उसका जवाब मैंने लास्ट में दिया है, तो आप ज़रूर वीडियो फुल वॉच करके जाना, मैं सब कुछ क्लियर कर दूँगी एकदम कि क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं लेके बैठ गई हूँ अपना खाना। और जैसा कि मैंने बताया मैं सिर्फ दो रोटी खाती हूँ, तभी तो इतनी पतली दुबली बनी हूँ। इसके लिए बहुत ज़्यादा मुझे डांट जो है पड़ती है। जब मैं मायके में थी तो मम्मी पापा से डांट पड़ती थी, और अब यहाँ आ गई हूँ तो इनसे मुझे बहुत ज़्यादा डांट पड़ती है कि इतना कम खाओगी तो कहाँ से मोटी होगी। <laughs> लेकिन गाइस मुझसे ज़्यादा खाना नहीं खिलाता है, पता नहीं क्यों। मैं कितना भी कोशिश कर लूँ नहीं खिलाता है। अगर ज़्यादा खा लूँगी ना तो मेरे पेट में प्रॉब्लम हो जाती है या फिर मुझे बदहजमी जैसा हो जाता है, तो नहीं खाती हूँ। यहाँ पे गाइज़ ज़ीरा मैंने इनसे मंगाया हुआ था, ज़ीरा क्योंकि मेरा ख़त्म हो चुका था, बिल्कुल भी था, ज़रा सा भी बचा था, तो मैं इनको देख रही हूँ सही तो है, वरना काफ़ी सारों सारे मतलब कई बार ये जब लाए ना तो कंकड़ उंकड़ या फिर भूसा वूसा टाइप का जो नहीं होता है वो वो रहता है, तो वही मैं देख रही हूँ क्लियर है कि नहीं, वरना अगर क्लियर ना हो तो इसको बिन दूँ मैं, बट क्लियर था तो मैंने इसको भर दिया है शीशी में। और इस तरह ही मैं भरती हूँ, जैसे आप पॉलीथीन का पूरा मुँह शीशे में डाल दो ना, शीशी में या जार में, जो भी चीज़ जिसमें भी रखते हो, और उसके बाद पन्नी को पूरा पलट दो तो ईज़िली जो है आ, सारी चीज़ें भर जाती हैं। तो यहाँ पे ये तो मैंने लगा दिया है गाइस। अब देखो मैं जा रही हूँ कपड़ा फैलाने, बट कपड़ा फैलाते नहीं दिखाऊंगी, रोज़ रोज़ मैं फैला दूँगी तो दिखाऊंगी। और सर पे मैंने रख ली है चुन्नी, क्योंकि सामने आ, खड़ा था कोई तो मैंने चुन्नी रख ली सर पे। अच्छा नहीं लगता ना कि मतलब मैं बहू हूँ तो इस तरह से आ जाऊँ, तो मैं बाहर निकलती हूँ, अगर कोई दिख गया तो रख लेती हूँ, और छत पे तो पूरा पल्लू रख के ही जाती हूँ। तो देखिए कपड़े फैल चुके हैं और छत मैंने सोचा दिखाऊँ, बट इतनी ज़्यादा धूप थी, मैंने हल्का सा ही दिखा दिया आपको।
तो फ्रेंड्स मेरा लंच वगैरह जो है हो चुका है। और मेरा ट्राइपॉड देखो मैंने यहाँ पे ऐसे लगा के रखा हुआ है, मैं लगाई थी कपड़ा फैला के अभी आई हूँ तो मगर यहीं रखा है, इसको मैं बाथरूम में रख देती हूँ, वरना आप कहोगे कि यहीं पे रोज़ रख देती है, बाथरूम में तो रखते कभी देखा ही नहीं है। तो ये है मेरा बाथरूम, जिसमें मैंने ज़ीरो पावर का लाइट जलाया है, ज़्यादा लगाया है, ज़्यादा मतलब पावर वाला लाइट नहीं लगाया तो I think नहीं दिखेगा। तो ये है, यहाँ मैं रख दूँ तो अंधेरा अंधेरा दिखा होगा क्योंकि ज़ीरो पावर की लाइट लगी हुई है। मम्मी नहीं है, मम्मी गई हैं कहीं पे, और क्योंकि मम्मी की तबीयत नहीं ठीक चल रही है तो वो मतलब पापा के साथ गई हैं डॉक्टर को दिखाने के लिए। और दुपट्टे मैंने ऐसे ही फेंक दिए हैं सारे, इनको मैं लपेट के अभी रख देती हूँ। और अभी मैं जा रही हूँ थोड़ी देर बैठने, लंच वगैरह जो है हो चुका है मेरा। मैंने कहा थोड़ा चलो बाहर आपको दिखा देती हूँ, तो वही मैंने शुरू में थोड़ा सा दिखा दिया था आपको बाहर का। और बाहर मतलब इतनी ज़्यादा धूप थी ना, मैं सोची छत पे जाऊँ, बट देखो अगर शाम हुआ, शाम के टाइम अगर हुआ ना तो मैं जाऊँगी छत पे, थोड़ा सा आपको बाहर का सीन दिखाऊँगी, क्योंकि जो न्यू लोग हैं ना वो नहीं जानते हैं उतने अच्छे से, तो उन्होंने नहीं देखा होगा, तो इसलिए मैं जब बाहर जाऊँगी दिखाऊँगी। आज मैंने हेयर वॉश किया है, थक जाते हैं ऐसे टहलते टहलते ना। आज मैंने हेयर वॉश किया हुआ है और बाल जो है मेरे सूखे नहीं है, वैसे ही लपेट के बस लग गई थी काम में, तो अभी बाल मुझे सुखाने हैं अपने, जाऊंगी कूलर में ही बैठ के बाल सुखाऊंगी। और अगर मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि आते बहुत लोग हैं बट सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, तो छोटा सा सब्सक्राइब भी कर लेना गाइस। और चलिए जा रही हूँ, थोड़ी देर बैठती हूँ। और आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग मेरा सपोर्ट कर रहे हो। और एक मेरी फ्रेंड इतनी पक्की वाली मेरी फ्रेंड बन चुकी हैं, उनका नाम अंजलि पटेल है, मैं बताना चाहूँगी। वो मतलब इतनी अच्छी हैं, इतनी अच्छी हैं, मतलब जो मेरा पहला चैनल था तब से वो मेरी फ्रेंड बनी हुई हैं, तो इस चैनल पे भी वो आ गई हैं। मतलब मैंने उनको लिंक दे दिया था तो वो आ गई थी। वो मुझसे उनसे इस इंस्टाग्राम पर बात होती रहती है, तो वो इतनी मेरी पक्की फ्रेंड बन गई है कि वो मेरी हेल्प के लिए पता है क्या करती हैं गाइस, वो मेरे वीडियो का लिंक जो है लोगों को देती हैं, शेयर करती हैं, ताकि मेरे सब्सक्राइबर बढ़े, मेरा वॉच टाइम जो है कंप्लीट हो जाए। वो मेरी इतनी हेल्प कर रही है, thank you so much Anjali ji, आपका thank you so much. मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि ऐसा दोस्त मिला है। बहुत कम नसीब से ऐसे दोस्त मिलते हैं ना कि जो आपकी फ़िक्र करे, आपकी परवाह करे बिना किसी स्वार्थ के। तो मैं तो बहुत ही ज़्यादा लकी हूँ। और ऐसी ही मेरी एक दोस्त है इंडियन ब्लॉगर नेहा, जो कि वो भी मुझे हमेशा सपोर्ट, हमेशा मदद करती आई हैं। एक दोस्त की तरह नहीं, एक बहन की तरह मुझे मानती हैं, हर चीज़ में मेरे साथ खड़ी रहती हैं। तो मैं तो बहुत ज़्यादा लकी हूँ जो मुझे इतने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे दोस्त आप जैसे मिल रहे हैं। तो चलिए मिलती हूँ थोड़ी देर बाद। नहीं कहोगे कितना बक बता बकबकाती है।
फ्रेंड्स ये देखो अचानक से मौसम कितना बदल गया। मैंने सोचा छत पे मैं दिखाऊं, बट मौसम ही बदल गया। आ, हवाएं चलने लगी, बूंदाबांदी बारिश होने लगी। मैं बाहर अंदर जा रही हूँ कि उधर से दिखाने का सोच रही थी, बट इधर से उतना ठीक से मैं नहीं दिखा पाई। बट आप देख सकते हो हवाएं तो चल रही हैं, पेड़ कितनी अच्छी चल रही है। मुझे ये इस टाइप के मौसम बहुत आ, अच्छे लगते हैं। और फाइनली गर्मी से थोड़ी सी तो राहत मिलेगी, क्योंकि गर्मी ने तो जीना बेहाल कर रखा था। और ये देखिए सारी दुकानें भी खुली हुई हैं। तो हमारे घर के फ्रंट साइड में आगे जो मार्केट वगैरह सब काफ़ी खुली है। और ये देखो पानी इतना तेज़ बरस रहा है ना कि रूम के अंदर तक आ रहा है। ये देखिए अब मुझे पानी कांचना पड़ेगा। और गाइस यहाँ पे इन्होंने चाउमीन जो है वो बनाई थी, तो ये आ गए हैं काम से। और इस समय घड़ी में बज रहा है पाँच पाँच बज के करीब होगा। तो इन्होंने चाउमीन बनाई थी, तो वो मैं खाने जा रही हूँ। मैं शूट नहीं कर पाई थी तब, इसकी रेसिपी मैंने शूट करके रखी हुई है, मैं आपको कल दे दूँगी गाइस। ये मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहे थे, मैं बनाती जा रही थी, तो इन्होंने ही बनाया मान लो। <laughs> तो गाइज़ यहाँ पे अब हो चुका है रात का टाइम। मैं कर रही हूँ डिनर की प्रिपरेशन। डिनर में बनाने जा रही हूँ कढ़ी। तो यहाँ पे मैंने बेस लाइट नहीं आ रही थी तो मैं इसका घोल जो बनाई थी मैं शूट नहीं कर पाई थी। बेसन में हल्दी नमक डाल के बस उसका पेस्ट बना लेना है गाढ़ा सा, और उसको इस तरह से छोटी छोटी पकौड़ियाँ डाल के बना लेना है। आप चाहो तो इसमें अजवाइन भी ऐड कर सकते हो, उससे भी टेस्ट अच्छा आ सकता है। मैंने नहीं ऐड किया है क्योंकि मुझे अजवाइन नहीं पसंद है ज़्यादा, तो इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। तो इनको मैं फ्राई कर ले
आ गया पागल आदमी। दे दीजिए पानी पिला दीजिए। ए पूरा पानी मेरे ऊपर गिरा दिया गया है।
<laughs> तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि इनसे मैं पानी मांग रही थी, तो ये कह रहे थे मैं क्यों दूँ, मैं क्यों दूँ, मैं क्या तुम्हारा नौकर हूँ जो मैं तुम्हें पानी दूँ। तो वही लड़ाई जो नोक झोंक चल रही थी। तो गाइज़ यहाँ पे थोड़ा सा तेल मैंने इसमें से कम कर दिया है। तेज़ पत्ता गोल मिर्च मैंने इसमें ऐड किया है। मेथी नहीं था मेरे पास, आपके पास हो तो मेथी भी ऐड कर सकते हो। एक छोटी सी प्याज मैंने तड़के के लिए ऐड की है इसमें। आप चाहो तो इसमें अदरक और मिर्च भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पर मैंने मसालों में हल्दी डाला है, धनिया पाउडर मैं इसमें ऐड करूँगी, एक बड़ा चम्मच। और इसमें डालूँगी अमचूर पाउडर खट्टा करने के लिए, क्योंकि मेरे पास दही अवेलेबल नहीं थी घर पे गाइस, तो इसलिए मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया थोड़ा खट्टा करने के लिए। और यहाँ थोड़ा सा पानी डाल के पहले मैं मसालों को अच्छे से भून के पका लूँगी। हल्दी वगैरह धनिया वनिया अच्छे से भून के पक जाएगी थोड़ा सा, तो इसके बाद आगे का प्रोसेस करूँगी। तो देखिए मसाले पक चुके हैं, तेल छोड़ दिए हैं। इसके बाद मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है और नमक ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम कर दिया है मैंने बंद गाइस, क्योंकि अब हम डालेंगे इसमें ये घोल। तो ये घोल बेसन का मैंने बना लिया था गाइस, बस बेसन का ही घोल मैंने बनाया है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। और इसको मैंने गैस का फ्लेम बंद करके इसलिए डाला है ताकि ढोके जो है ना वो ना जमे, वरना वो जम जाता है, क्योंकि मैं एक हाथ से फ़ोन भी पकड़ी थी, एक हाथ से बना रही थी। और अगर आप गैस ऑन करके बेसन का घोल डालो ना तो कलछू चलाते रहो, वरना ढोके जो है बन जाते हैं, तो कढ़ी अच्छी नहीं बनती है। तो इसलिए इसको मैं गैस का फ्लेम बंद करके मैंने डाला है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑन कर दूँगी और इसको कंटिन्यू चलाती रहूँगी कलछू कलछू से, वरना फिर ढोके ढोके जम जाएंगे। तो इसको मैं चला रही हूँ, फिर भी हल्के हल्के ढोके आ रहे हैं, उनको मैं कलछू से ही फोड़ दूँगी। तो ये देखिए जैसे ही इसमें बाउल उबाल आने लगा है, मैंने इसमें जो पकौड़ियाँ बनाई थी वो डाल दी है और इसको ऐसे ही चलाते चलाते मैं पका लूँगी। और इसके बाद इसको ढक के मैं दो मिनट के लिए धीमी फ्लेम पे एकदम छोड़ दूँगी। तो ये देखिए गाइस, ये बन चुकी है मेरी कढ़ी रोटी, और अचार तो वैसे भी था ही। तो बस यही आज का हमारा डिनर है। अगर आपको कढ़ी पसंद है तो आइए, आपका भी स्वागत है हमारे डिनर पर।
तो गाइज़ ये था मेरा आज का ब्लॉग। I think आपको ज़रूर पसंद आया होगा गाइज़। तो गाइज़ मैं ब्लॉग का एंड करने आई हूँ, तो साथ में एक बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो आ रहा था उसका जो मैं जवाब देना चाहती हूँ आपको। तो सबसे ज़्यादा मुझसे लोग पूछ रहे थे कि आपके वीडियो में आपके सास ससुर या फिर मतलब कोई भी ससुराल वाला जो है क्यों नहीं दिखता है। लोग इस चीज़ को बहुत पूछते हैं, मैसेज करते हैं क्यों नहीं दिखता है कोई। तो गाइज़ मैं आपको ये बता देती हूँ कि मेरे सास ससुर नहीं हैं, मतलब कि बहुत टाइम पहले ही उन दोनों की डेथ जो है वो हो चुकी है। और यहाँ पे हम लोग पितृपक्ष जैसा कि चल रहा है तो वो भी मना रहे हैं उनका, और सब कुछ करेंगे। तो जब मैं करूँगी तो वो तो अब दिखाऊँगी, वो तो बात अलग होगी दूसरी वीडियो की। तो मैं बात कर रही थी कि मेरे सास ससुर नहीं हैं, इसलिए आपको जो है मेरे ब्लॉग में वो नहीं दिखते हैं। और <clears throat> इस चीज़ की कमी ना मुझे कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा होती है, क्योंकि कहने को तो है, परिवार तो है, ससुराल तो है मेरा, मतलब मेरी बड़ी मम्मी और चाचा चाची इनके सब लोग हैं घर में, बट जो अपने होते हैं, मतलब अपने इनके जो मेरे हस्बैंड के मम्मी पापा होते हैं, उनसे जो प्यार या इज़्ज़त सम्मान जो मुझे मिल सकता है ना, वो किसी और से बिल्कुल भी नहीं मिल सकता है। मुझे ऐसा फ़ील आता है फ़ील आता है कभी-कभी यार, क्योंकि कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत तो फ़र्क पड़ जाता है रिश्तों में, और अपने अपने ही हो जाते हैं, कुछ भी आप कर लो।
और आ, वो लोग जो है ना उतना मेरे से मतलब नहीं रखते हैं, इनके बड़े मम्मी पापा लोग या चाचा चाची लोग, तो इसलिए वो मेरे ब्लॉग में नहीं दिखते हैं। जब मुझसे कोई मतलब नहीं रखता तो मैं कैसे मतलब रख सकती हूँ ना, है ना। तो इसलिए ब्लॉग में मेरे कोई भी नहीं दिखता है। और इसीलिए बस मैं यही बताने वाला चाहती थी आपको कि ये बात मैं क्लियर कर दूं कि मेरे सास ससुर नहीं हैं, तो इसलिए आपको नहीं दिखते हैं। बस मेरे हस्बैंड ही अकेले हैं और इनका कोई भाई बहन भी नहीं है, तो इसलिए वो लोग भी आपको कोई नहीं दिखता है, ये अकेले ही हैं अपने मम्मी पापा के, तो कोई भी आपको इसलिए ब्लॉग में नहीं दिखता है। और I think आप लोग को आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा। काफ़ी लोग इस सवाल को पूछते हैं। अब इस जवाब को सुनने के बाद और भी सारे कई सारे प्रश्न हो सकता है किसी के मन में उठें। अगर उठे तो उसका जो है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, टाइप करके, लिख के मुझसे पूछ सकते हो और मैं ज़रूर अगर मुनासिब हुआ तो रिप्लाई ज़रूर करूँगी, क्योंकि मुझे भी एक एक कदम सोच समझ के रखना पड़ता है। आप समझ सकते हो, अगर आप एक लेडीज़ हो, परिवार वाले हो, तो आप समझ सकते हो कि एक एक कदम एक लड़की, एक औरत के लिए बहुत ही ज़्यादा फूक फूक के रखना पड़ता है। किसको कब कौन सी बात बुरी लग जाए हम भी नहीं जानते हैं, तो इसलिए मुझे बहुत सोच समझ के बोलना और करना पड़ता है। वैसे तो आ, उतनी उतना अभी मेरा परिवार इस चैनल पे ऐड नहीं है, बट उस चैनल पे मेरे बहुत सारे परिवार वाले ऐड थे। That's why मैं लोगों के सवालों के जवाब नहीं दे पाती थी खुल के, बट अब थोड़ा-थोड़ा देने की कोशिश मैं करूँगी। और अब करती हूँ मैं ब्लॉग का एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye, tata, take care and good night.